हेलो दोस्तों, फिर से हाजिर हूँ Terminal-3 Delhi Airport से आपके लिए एक नया वीडियो, एक नया व्लॉग और एक नई इन्फॉर्मेशन लेके इस चैनल पर, जिसका नाम है खुर्रम व्लॉगर। और दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट खुर्रम व्लॉगर। जैसा कि पिछली वीडियो में दोस्तों मैंने आपसे कमिट किया था कि मैं अब आपको वीडियो देने जा रहा हूँ टैक्सी और कैब option के बारे में जो भी Terminal-3 पर अवेलेबल हैं। इससे पहले मैंने आपको इसी चैनल पर वीडियो डाल दी है काफ़ी सारी कि कौन-कौन से साधन ट्रांसपोर्ट के उपलब्ध हैं Terminal-3 पर, कहाँ से आपको metro कैच करनी है, कहाँ से आपको Terminal चेंज के लिए shuttle bus मिलेगी और आपको Punjab में ट्रैवल करने के लिए इंडो कनेडियन बस का काउंटर कहाँ से मिलेगा और सिटी में ट्रैवल करने के लिए आपको कौन सी city bus मिलेगी। उन सारी वीडियोस के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो दोस्तों वो वीडियो भी आप जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों आज मैं बात करूंगा कि कौन-कौन सी Airport की ऑथराइज्ड कैब या फिर टैक्सी अवेलेबल है Terminal-3 पर। और दोस्तों अभी मैं आपको बताऊंगा कि उनका क्या प्राइसिंग है, कितना Waiting टाइम है कैब के लिए और कौन-कौन सी कैब आपको रीज़नेबल पड़ने जा रही हैं और इन सब कैब और टैक्सी के काउंटर कहां पर अवेलेबल है। और अगर आप Terminal-3 पर उतरकर Ola Uber अपने मोबाइल में ऐप से बुक करते हैं तो उसके लिए आपको कहां पर जाना पड़ेगा। तो दोस्तों सारी डिटेल दूंगा इसी वीडियो में। तो सबसे पहले अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। दोस्तों जितना भी हो सके वीडियो शेयर करें। अभी आप देख सकते हैं मैं Terminal-3 के डोमेस्टिक के अराइवल हॉल में हूं, जहां से आप अपना बैग कलेक्ट करके फिर आप आगे की तरफ बढ़ते हैं। और आपको मैं बताने जा रहा हूं कि, अ, कौन-कौन से काउंटर हैं इन टैक्सी या कैब के Terminal-3 पर और कहां-कहां पर अवेलेबल हैं। तो दोस्तों आप ये देख सकते हैं एग्जिट करने से पहले इतना बड़ा बोर्ड आपके सामने लगा हुआ है टैक्सी option लिखकर कि आपको कौन-कौन सी यहाँ से टैक्सी या कैब मिलने वाली है और कहाँ-कहाँ पर इनकी टैक्सी या कैब लेने के लिए आपको जाना होगा, इनकी पार्किंग कहाँ पर है, तो ये भी आप पढ़ सकते हैं। बट मैं आपको दोस्तों खुद से दिखाने जा रहा हूँ सारे काउंटर और सारे इनके जो भी, अ, पार्किंग है वो सब मैं आपको इसी वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ। तो जैसे ही आप अपना बैग लेके कलेक्ट करके आगे की तरफ बढ़ेंगे तो दोस्तों ये डोमेस्टिक अराइवल का अराइवल हॉल है। यहाँ पर आप जब एग्ज़िट करते हैं तो एग्ज़िट जैसे ही आप करने जाएंगे कुछ ऐसा एरिया आपको नज़र आएगा। यहाँ पर आने के बाद आपको फर्स्ट एग्ज़िट करने के बाद लेफ्ट हैंड साइड पर आपको मुड़ना है Airport के अंदर ही। जैसे कि आप देख सकते हैं Terminal-3 काफ़ी बड़ा Airport है, इसलिए मैं आपको पूरा डिटेल वीडियो देने जा रहा हूं कि कहां कहां पर काउंटर अवेलेबल है टैक्सी के लिए। तो दोस्तों जैसे ही हम लेफ्ट करते हैं, ये लेफ्ट हैंड साइड में ये देखिएगा ये सारे टैक्सी के काउंटर हैं। कार जोन रेंट एक कंपनी है, डब्ल्यू टी आई Cabs है, प्रीपेड टैक्सी का भी काउंटर है। तो दोस्तों ये मैंने आपको इनका लिस्ट दे देता हूँ पूरा चार्जेस का। तो ये जो Cabs हैं ये थोड़ी लग्जरी कैब हैं और इनके जो भी शॉपर हैं, जो भी ड्राइवर हैं, एजुकेटेड हैं और आप एक प्रीमियम सर्विस इनको बोल सकते हैं। इनके चार्जेस का लिस्ट मैंने पूरा दे दिया है। तो ये मैंने आपको बताया था डोमेस्टिक से अगर आते हैं, इन Cabs को अगर आपको करना है तो आप इन काउंटर पे जा सकते हैं। ये लेकिन थोड़ा आपको एक्सपेंसिव पड़ेगा, बट सर्विसेज के मामले में आपको बहुत अच्छी सर्विसेज मिलने वाली हैं। और यहाँ से ही डायरेक्ट आप आउट स्टेशन के लिए भी कैब बुक कर सकते हैं अगर आपको आगरा यूपी जाना है। जैसे कि मैंने वीडियो में आपको रेट का लिस्ट डाल दिया है, तो आप वीडियो को रोक कर भी वो सारा रेट देख सकते हैं।
इंटरनेशनल अराइवल से जब हम आते हैं तो इंटरनेशनल अराइवल से जैसे ही फर्स्ट एग्जिट करते हैं कस्टम के लिए करने के बाद, तो आप देख सकते हैं राइट हैंड साइड में आप देख सकते हैं इनके काउंटर फिर इंटरनेशनल अराइवल में भी Terminal-3 के अंदर यहाँ पर अवेलेबल है। देख सकते हैं आप car zone rent, W T I cab, prepaid taxi के भी काउंटर अवेलेबल हैं। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आपको एक प्रीमियम और एक अच्छी सर्विस चाहिए और आपको प्राइसिंग का कोई दिक्कत नहीं है तो आप इन काउंटर्स पर जा सकते हैं। ये मैंने आपको दिखाया डोमेस्टिक अराइवल से लेफ्ट हैंड साइड में ये काउंटर है, और जब आप इंटरनेशनल फ्लाइट से आएंगे कस्टम क्लियर करने के बाद फर्स्ट एग्जिट से राइट हैंड साइड पे आपको ये काउंटर मिलेंगे। तो दोस्तों अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ जो Airport की ऑथराइज्ड कैब है उनके काउंटर कहाँ कहाँ पर अवेलेबल है।
तो जैसे ही डोमेस्टिक फ़्लाइट का आप बैग लेने के बाद एग्जिट करते हैं गेट नंबर टू से, तो ये इस तरीके का कुछ एरिया आपको नज़र आएगा। जब आप वॉक करके आगे की तरफ बढ़ेंगे तो आप देख सकते हैं राइट हैंड साइड में जो टैक्सी का काउंटर बड़ा बड़ा येलो में लिखा हुआ है टैक्सी, तो ये Airport की ऑथराइज्ड कैब है जिसका नाम है मेगा Cabs। तो ये इनका काउंटर है, ऑफलाइन आके आप बुकिंग बना सकते हैं इनके काउंटर पर आकर। और दूसरी साइड अगर आप देखेंगे दोनों साइड, ये पिलर नंबर फोर और फाइव के भी फोर और फाइव पर दोनों के काउंटर है। ये दूसरी जो कैब है मेरू Cabs, ये भी Airport की ऑथराइज्ड कैब है। इनका भी काउंटर यहाँ पर ऑफलाइन आप आके बुकिंग बना सकते हैं। इनकी सर्विसेज भी काफ़ी प्रीमियम है। Waiting टाइम इनका बिल्कुल ज़ीरो है। जैसे ही आप बुकिंग बनाएंगे फ़ौरन आपको कैब दे दी जाएगी। तो दोस्तों इनका भी प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, बट सर्विसेज के मामले में काफ़ी अच्छा है। और अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ जो भी Ola Uber आप बुक करते हैं तो वो आपको कहाँ से आपको मिलेगा जाके, ये देख सकते हैं पिलर नंबर फोर और फाइव पे लिखा हुआ है ऐप बेस्ड टैक्सी। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वॉक करके ये फर्स्ट लेन क्रॉस करके आपको आगे की तरफ जाना पड़ेगा। बट उससे पहले मैं आपको बता दूं, उससे पहले ही आपको पड़ने वाला है एक प्रीपेड टैक्सी का counter on left hand side, gate number दो के सामने आप अभी चल रहे हैं, सामने की तरफ वॉक कर रहे हैं। ये देखिए गेट नंबर दो पर ये फर्स्ट लाइन क्रॉस करने के बाद प्रीपेड टैक्सी का काउंटर है। दोस्तों ये आपने देखी होगी ब्लैक और येलो कलर की टैक्सी होती है और Delhi ट्रैफिक पुलिस इनको कंट्रोल करती है, तो आपको सेफ्टी का कोई दिक्कत नहीं होगा। बट सबसे ज़्यादा रीजनेबल आपको यही टैक्सी पड़ने वाली है। बट सर्विसेज हो सकता है कि थोड़ी बहुत ठीक ठाक ही हो, बट आपको ये सबसे ज़्यादा रीजनेबल पड़ने वाली टैक्सी है। अभी मैं आपको बताने जा रहा था Ola Uber का के लिए आपको कहाँ से टैक्सी मिलेगी। तो जब आप ये प्रीपेड टैक्सी का काउंटर था उसको क्रॉस करने के बाद ये थर्ड लेन क्रॉस करने के बाद आप जब आगे की तरफ बढ़ते हैं तो आपको मल्टी लेवल पार्किंग में जाना होता है। ये आप देख सकते हैं ऐप बेस्ड टैक्सी का option उस पर साइन बोर्ड पर डायरेक्शन दिया हुआ है कि कहाँ पर आपको जाना है। तो दोस्तों Terminal-3 पे जब आप अराइवल में होते हैं डोमेस्टिक या इंटरनेशनल में, अगर आपने ओला या फिर ऊबर टैक्सी अपनी ऐप से बुक की है तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वॉक करके मल्टी लेवल पार्किंग में आना है, जो Terminal-3 के सामने ही अवेलेबल है और उसके ग्राउंड फ्लोर यानी कि लेवल 0 पर आपको आना पड़ेगा, क्योंकि इनका जो पार्किंग है Ola Uber का वो मल्टी लेवल पार्किंग के अंदर है। जैसे ही आप बुकिंग बनाएंगे और ड्राइवर से बात करेंगे तो वो आपको बताएंगे कि आप sir multi level parking level 0 आ जाइए और वहाँ पर आपको कैब मिल जाएगी। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, अब मैं मल्टी लेवल पार्किंग के अंदर एंट्री करने जा रहा हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके बोर्ड लगे हुए हैं, ये आप पढ़ सकते हैं ओला जोन। तो यहाँ पर जितनी भी ओला की टैक्सी है यहाँ पर अवेलेबल रहेंगी। आप ड्राइवर से बात कर सकते हैं और उनको बुला सकते हैं कि हम लेवल 0 पर आ गए हैं। ये ऊबर का पिकअप पॉइंट है। तो दोस्तों आपको यहाँ पर आके अपने ड्राइवर को फ़ोन कर रहा है और वो सारी टैक्सी आप देख सकते हैं। यहाँ पे कुछ पैसेंजर ने जो बुकिंग बनाई हुई है वो वेट भी कर रहे हैं अपनी टैक्सी के लिए ड्राइवर से बात करके। तो ये मल्टी लेवल पार्किंग में ही Ola Uber की पार्किंग है। दोस्तों अगर आप अपने Ola Uber ऐप से टैक्सी बुक करते हैं तो आपको मल्टी लेवल पार्किंग पर आना ही पड़ेगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं, यहाँ तक आप अपने बैग और ट्रॉली लेके आ सकते हैं। तो अगर आप थोड़ा वॉक कर सकते हैं और ट्रॉली वगैरह लेके आ सकते हैं तो आप Ola Uber का option ले सकते हैं। अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ इंटरनेशनल अराइवल यानी कि इंटरनेशनल फ्लाइट गेट नंबर 5 से अगर आप एग्जिट करते हैं बाहर आके, तो दोस्तों यहाँ पर भी आप देख सकते हैं गेट नंबर 5 के सामने मैं आपको दिखा सकता हूँ। ये देखिए टैक्सी के काउंटर अवेलेबल है। तो ये टैक्सी जो है मेगा Cabs जैसे मैंने आपको बताया, इनका भी काउंटर अवेलेबल है। और आगे अगर आप चलेंगे तो ये देखिए मेरू कैब, ये मेरू, मेरू कैब का भी आपको काउंटर मिल जाएगा गेट नंबर 6 के सामने। तो दोस्तों आपको अगर आप डोमेस्टिक से एग्जिट कर रहे हैं Airport तो भी सामने ही गेट नंबर 2 के सामने दोनों काउंटर मिल जाते हैं अगर आपको ये कैब करनी है। और अगर आप इंटरनेशनल अराइवल से आते हैं तो गेट नंबर 5 और 6 के एग्जिट करते ही आपको ये काउंटर मिल जाते हैं। अब मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ दोस्तों, अगर आप Ola Uber पिक करते हैं और उससे आप बुकिंग बनाते हैं तो आप इंटरनेशनल से जैसे बाहर आएंगे गेट से, गेट नंबर 5 या 6 से, तो भी आपको मल्टी लेवल पार्किंग ही जाना पड़ेगा। थोड़ा वॉक करके और ट्रॉली लेके आप वहाँ तक जा सकते हैं। तो आपको Ola Uber और प्रीपेड टैक्सी सबसे ज़्यादा रीजनेबल पड़ने वाली है Terminal-3 पे। अगर आपको प्रीमियम सर्विसेज चाहिए और आपको ज़्यादा चलना या वॉक करना ना पड़े तो उसके लिए आप W T I cabs, car zone red, mega cabs या मेरू कैब्स आप option ले सकते हैं। तो दोस्तों प्रीपेड टैक्सी का काउंटर जो इंटरनेशनल में अवेलेबल है गेट नंबर 6 के सामने, ये देख सकते हैं। Delhi ट्रैफिक पुलिस कंट्रोल करती है। सर्विसेज इनकी ठीक ठाक हैं, बट सबसे ज़्यादा रीजनेबल आपको प्रीपेड टैक्सी और Ola Uber ही पड़।
पड़ने वाली है। तो दोस्तों, जैसा कि मैं आपको बता सकता हूँ, मैंने फेयर का कैलकुलेशन थोड़ा सा किया था। मैंने Terminal-3 से और kashmere gate तक के लिए ओला ऐप पर जाकर अपना फेयर कैलकुलेट किया था, जिसके चार्जेस 500 से 600 आ रहा था। प्रीपेड टैक्सी के भी सेम ही चार्जेस थे, बट दोस्तों जो मेगा Cabs, मेरू Cabs और जो कार जोन है डब्ल्यू टी आई Cabs, उनके 800 और 1200 और 1300 तक चार्जेस थे। तो दोस्तों
तो दोस्तों आप अपने हिसाब से कोई भी कैब चुन सकते हैं, ये आपका option मैंने सारे बता दिए हैं, पूरा डिटेल video आपको दे दिया है। तो अगर थोड़ी बहुत भी मैं आपकी हेल्प कर पाया हूँ तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, कोई भी आपको डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो, मैं सभी कमेंट का रिप्लाई करता हूँ। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियोज़।